नमस्कार जाहिन दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटुब चैनल दाप बेकार ब्लॉक्स में और आज एक नया वीडियो लेकर आपका भाई हाजित है और ये वीडियो है दुरगा पुजा स्पेशल यानि के अगले आठ मिनत में आप दिखें हैं तो आठ पंडाल में लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा और कॉमेंट जरू से करके बताएगा कि आपको कौन सा पुजा पंडाल सबसे अच्छा लगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरू से कर लेट्स गो आप देख सकते हैं यह इस तरीके से बनाया गया जो पीपर और कपड़ों की मतब से बनाया गया है क्योंकि अभी अंडर कंस्ट्रक्टेड है आप यह देख सकते हैं दोस्तों यह है आठ गाउं फ्लाइबर प्रीच के नीचे यह पंडाल का लोकेशन है आप लोग जोड़ से आईए और देखिए चले बढ़ते हैं दूसरे पंडाल के दरफ दोस्तों यह आप देख सकते है यह च्छत्रिवारी की पुजा के जो पंडाल है उसका दुरिष्टे जहां पे ती में और पेपर से लाइबरेरी बनाया गया है यह आप देख सकते हैं इस तरीके से हाँasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas लोगों का यह आपका गवार्टी के सात्री बाड़ी एरिया में बनाया गया है और यहां पर फुरा थीम देखें यह सिर्फ और सिर्फ बूप के थीम पर बनाया गया यानि कि टोटल जो है यहां पर यह लाइबरेरी की तरह इसको शोग करने की कोशिश कर आगया है आप यहां पर यह जो है यह एको फ्रेंडली बनाया गया जिसमें तार के पत्तों का इस्तुमाग किया गया है और इस तरीके से कुछ अंदर की लाइटिंग जो है वह सजाए गई है अब देख सकते हैं कितना खुबसूरत यह पंडाल बनाया गया है जो अभी अंडर कंस्रक्ट पुजा कमेटी अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगले पुजा कमेटी के तरफ दोस्तों हम आप पहुंचे हैं प्राग्योति स्कॉलेज के पास का जो पुजा पंडाल है वहां पे आप देख सकते हैं यहां जो पुजा की वह सूती बस्ते पार्ट इन सब चीज से जा रहा है यह बाहर से जो लुक है इस पंडाल के कुछ इस तरीके से दिखने वाला है जो आफ्टर लाइटिंग आपको शांदाज देखेगी लेकिन जिलाल यह काम कंस्ट्रक्टर्टर है और कल तक पूरा हो जाना चाहिए उसने आप बढ़ते हैं वह अगले पंडाल के यह आप चावी पूल पूजा कमिटी का पंडाल देख सकते हैं जो इंडिया गेट थीम पे बनाया गया है यह अंदर का नजारा है आई हम आपको बाहर का नजारा दिखाते हैं दोस्तों यह आप देख सकते हैं यह चावी पूल पूजा पंडाल बनाया गया जो इंडिया पर बनाया गया है यह चलिए अब हम आपको विशनुपुर में हो रहे हैं और दो पूद्धा पंडाल को अच्छे तरीके से दिखाते हैं यह आप देख सकते हैं यह जो थी में यह लुंबनी है जो कि बर्थ प्लेस अब लोड गुद्धा बगवान बुद्ध की जन्मस्तली कि जो लुंबनी है उसका यह थी मैं और उसी के वेस्ट पर सेम टो निटो आप देख सकते हैं यह पंडाल बनाया गया है आप यह को उसिछ करता हूं आप लोगANS सकते हैं यह आप देखें यह सेम एजटी जो पिक्चर है उसके तुरू से इसको बना आया गए है हुआ हो आप आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा हूँ यह पंडाल आप देख सकते हैं विम्ला नगर विष्नुपूर्का है और लाइटिंग की व्योस्ता उतनी अच्छी नहीं करी रही है फिर भी मैं आपको अंदर से थोड़ा दिखाने की कोशिश करता हूं आप आए हमारे साथ यह आप देख सकते हैं यहां की जो पूजा थी में यह अंकोर बारी एक टेंपल है कमबोडिया की उस थिम पर इसको बनाया गया है लाइटिंग अभी है नहीं जादा जिसके वेसे आपको वीडियो फूटेज सही से देख नहीं रहा होगा लेकिन मैं कोशिश करता हूं थो यहां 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 भी भी रजमान है चलिए अब हम आपको दूसरे कुछा पंड़त तक देख यह आप देख सकते हैं यह कोलोनी वजर भासकर नगर आप करिएगा भासकर नगर भूजा कमिटी जो जंगल बुक के थीम पर यह पंडाल बनाया जा रहा है आप देख सकते हैं और यहां यह कुछ इस तरीके से बनाया जा रहा है और पहरावत हाथी यहां पर इसका काम चल रहा है आप देख सकते हैं यह